गुड मॉर्निंग बच्चों, this is Santosh, Santosh Srivastava. मैं इस EDITORIAL के ट्वेंटी सेकेंड सेशन में आगे बढ़ूं उससे पहले मैं आपको बहुत बहुत थैंक्स कहना चाहूँगा कि आपका ये चैनल जिसे आप अपना इतना बिलीफ शो करते हैं, ये चैनल करीब इन 28 दिनों के अंदर यानी 28 दिनों के अंदर करीब 1 लाख मिनट्स के आसपास ही देखा जा चुका है। और ये दिखाता है आप बच्चों का कंट्रीब्यूशन, आपका बिलीफ कि आप इस चैनल में या इन चीज़ों में कितना बिलीफ शो करते हैं कि EDITORIAL और जो चीज़ें इसमें चल रही हैं इस समय वो सारी चीज़ें आपके काम की हैं। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं आगे अपना ट्वेंटी सेकेंड सेशन। अब मैं चाहूँगा अपना विश्वास, अपना बिलीफ इसी तरह बनाए रखें और ये आगे भी इसी तरीके से हम आपके सहयोग में काम आते रहें। ठीक है, ये ट्वेंटी सेकेंड सेशन है आपका ट्वेंटी सेकेंड मई का। और सबसे पहले हम बढ़ते हैं अपना कोट दैट मोटिवेट्स यू। हमेशा बच्चों ये ज़िंदगी में हमेशा याद रखें, जब तक आपके पास कोई इंस्पिरेशन नहीं है, कोई मोटिवेशन नहीं है, तब तक आपकी ज़िंदगी में कोई मकसद नहीं है, और जिस ज़िंदगी में कोई मकसद नहीं है वो ज़िंदगी कभी भी सफल नहीं हो सकती। इसलिए हमेशा कुछ इंस्पिरेशंस, कुछ मोटिवेशंस रखें कि ज़िंदगी में आपको आगे करना क्या है। तो यहाँ आपको बताया गया है बी मिजरेबल, यानी या तो आप क्या रहें, कष्ट में रहें, आर मोटिवेट योरसेल्फ, या फिर क्या करें, अपने आप को मोटिवेट करें, मीन्स क्या करें, अपने आप को इंस्पायर करें, मीन्स प्रेरित करें। Whatever has to be done, जो कुछ भी किया जाना है, इट्स ऑलवेज योर चॉइस। ये सब डिपेंड करता है कि आपकी चॉइस क्या है, यानी आपकी चॉइस क्या है कि आप मिजरेबल रहें, मीन्स हमेशा परेशानी में रहें, आर मोटिवेट योरसेल्फ, या फिर अपने आप को मोटिवेट करते रहें, प्रमोट करते रहें, इंस्पायर करते रहें, बूस्ट करते रहें और अपने आप को बताते रहें कि वी कैन, वी विल, कि हम कर सकते हैं और हम करके दिखाएंगे। तो कभी भी मिजरेबल अवस्था में न जाएं, अर्थात अपने आप को मिजरेबल कंडीशन की तरफ न ले जा करके हमेशा मोटिवेट करते रहें, जिंदगी में हमेशा प्रेरित होते रहें कि कुछ करके दिखाना है, कभी भी परिस्थितियों से हारना नहीं। ठीक है, तो बढ़ते हैं आगे और देखते हैं ये अपना रिपीटेड वर्ड्स। ठीक है, ओवरहेल्म्ड, बच्चों आपने पढ़ा था अगर आपको याद हो, जब कोई चीज बहुत भारी हो जाए, बहुत व्याकुल हो जाए, बहुत अपसेट हो जाए कोई, तो वह ओवरहेल्म्ड हो जाता है। मीन्स किसी को ओवरहेल्म कर देना मीन्स उसे घबरा देना, उसे अपसेट कर देना, उसे डिस्टर्ब कर देना, मीन्स उसे ट्रबल में डाल देना, मीन्स परेशानी में डाल देना। तो ओवरहेल्म्ड मीन्स ट्रबलसम कर देना, परेशान कर देना, व्याकुल कर देना।
पेंडेमिक आप पढ़ चुके हैं, आप पेस्टिलेंस यूज कर सकते हैं, आप एपिडेमिक यूज कर सकते हैं। पेंडेमिक ऑलरेडी आपके पास मीन्स कोई महामारी जो बहुत बड़े क्षेत्र को, पेंडेमिक तो पूरे यानी पूरे विश्व भर को जो अपने चपेट में ले ले वो महामारी या वो चीज क्या है, पेंडेमिक है। कहीं भी पी ए एन लगा है बच्चों तुरंत समझ जाएँ कि वहाँ पे क्या है आपके पास, सर्व पूरे के लिए लगाया गया, जैसे पैन इंडिया यानी पूरे भारत भर का। कॉन्सीव क्या होता है, आपने पढ़ा था, कोई चीज विचार करना, किसी चीज की कल्पना करना। If you are forming an idea, if you are forming a plan, अगर आप कोई विचार के बारे में सोचते हैं, कोई योजना बनाते हैं, if you are imagining something, यदि आप कोई इमेजिन करते हैं तो you are going to conceive. आप क्या करते हैं, किसी चीज के बारे में कल्पना करते हैं, सोचते हैं, उसे प्लान में शामिल करते हैं। दिस इज कॉन्सीव, विचार करना, कल्पना करना, ठीक है। क्राइसिस ईश्वर ना करे आपकी जिंदगी में कभी आए। क्राइसिस मीन्स ट्रबल, संकट, यू नो। फेज क्या होता है, लेवल को कहते हैं। ये पहला चरण जो है बीत गया है, यानी पहला फेज बीत गया है। जिंदगी में बहुत सारे फेजेस होते हैं, बहुत सारे चरण होते हैं। This is phase, level. Missions, you know, your targets, आपके टारगेट क्या है, आपका मिशन क्या है, मीन्स आपका लक्ष्य क्या है, क्या प्राप्त करना चाहते हैं जिंदगी में। This is your mission. Epidemic is same like pandemic. Pandemic एक बड़ा वर्ड है, सबसे बड़ा भाई है। एपिडेमिक उसके बाद का भाई है, एंडेमिक सबसे छोटा भाई है, ठीक है। Partially you know in what some measure means आंशिक रूप से, यानी जहाँ पे आंशिक रूप से कुछ के लेवल पे कुछ होता हो वो पार्शियली हो रहा है। जैसे हम द होल लेते हैं, कोई चीज का पूरा एक हिस्सा ले लेते हैं और उसका एक थोड़ा सा हिस्सा, हिस्से की हम बात करते हैं तो हम उसके पार्शियली बात करते हैं, मीन्स थोड़े से हिस्से की बात करते हैं। Access you know approach means पहुँच, एक्सेस के साथ टू प्रीपोजिशन का प्रयोग करिएगा यदि जरूरत हो तो। अटेम्प्ट आप जानते हैं बच्चों, एफर्ट आपका होता है, मीन्स आपका जो प्रयास होता है वो आपका अटेम्प्ट होता है। Inability in which you are not able to do something, जब आप कुछ करने में, करने के काबिल नहीं होते, योग्य नहीं होते, तो आपके अंदर इनेबिलिटी आ जाती। याद रखिएगा इनेबिलिटी के साथ भी टू का प्रयोग करते हैं। क्रोनिक क्या होता है? क्रोनिक मतलब वेरी ओल्ड, जो चीज बहुत पुराना हो, शुरू से हो एक तरह से, वो क्रोनिक है। अगर आपको कहना हो वो मेरा बहुत पुराना मित्र है तो कहें he is my chronic friend. किसी कोई बहुत पुरानी बीमारी से अगर ग्रस्त है तो he is suffering from the chronic disease.
डॉक्यूमेंटेड जिस चीज पर लिखा गया हो, जिस पर दस्तावेज बनाया गया हो, जिसके बारे में ऑलरेडी बताया जा चुका हो, वो डॉक्यूमेंटेड हो जाता है। अलोकेशंस, किसी चीज को सेपरेट करके रख देना। जैसे मान लीजिए आपके पास सौ रुपए हैं, उस सौ रुपए में से आपने ट्वेंटी फाइव रुपीज एक मकसद के लिए रख दिया तो आपने उसे अलोकेट कर दिया, यानी उस निर्धारित कर दिया कि वो पैसा इस मकसद के लिए खर्च होगा, तो आपने उसे अलोकेट कर दिया, निर्धारण कर दिया उसका। दिस इज अलोकेशन मीन्स आपने ईयर मार्क कर दिया कि हाँ इस चीज के लिए ये पैसा आप खर्च करना चाहते हैं। वर्ष यू नो बताया था मैंने आपको, बैड का कंपैरेटिव डिग्री है आपका। एंश्योर क्या होता है? सुनिश्चित कर देना, यानी एक तरह से किसी चीज को सर्टेन कर देना या फिर उसे श्योर कर देना, उसे सुनिश्चित कर देना कि हाँ ऐसा होगा, ये इंश्योर। मैंने बताया था ये गलती ना करिएगा। ये इंश्योर क्या होता है? बीमा कराना होता है, ठीक है। इम्यूनाइजेशन आप जानते हैं बच्चों, बहुत बार होता है आपको प्रोटेक्ट करने के लिए, ध्यान से सुनिएगा, आपको प्रोटेक्ट करने के लिए क्या किया जाता है कि आपको वैक्सीन का इंजेक्शन लगाया जाता है, तो आपको इम्यूनाइज किया जाता है, यानी किसी प्रकार के खतरे से, बीमारी से आपको बचाने के लिए, आपको प्रोटेक्ट करने के लिए उस वैक्सीन का जो इंजेक्शन लगाया जा रहा है वो क्यों लगाया जा रहा है? क्योंकि आपको इम्यूनाइज किया जा रहा है, आपको सुरक्षित रखा जा रहा है ताकि जो आपके अंदर एंटीबॉडीज हों वो बाहर की बीमारियों से लड़ सकें। तो इम्यूनाइजेशन मीन्स प्रोटेक्शन, आपकी सुरक्षा। इंस्टीट्यूशनल, इंस्टीट्यूशन से बनाए जो चीजें संस्थागत होती हैं वो इंस्टीट्यूशनल होते हैं। सार्स क्या होते हैं बच्चों? ये होते हैं किसी चीज के टाइप्स, उसके जो प्रकार होते हैं वो सॉर्ट्स होते हैं। और डिले आप जानते हैं, किसी चीज में देर करना, उसे और आगे ले जाना, डिले करना होता है, ठीक है। ये सारे वो वर्ड्स थे जो रिपीटेड वर्ड्स हैं, जो आने चाहिए आपको, रिपीट होने चाहिए आपको। ये वोकैब का सेक्शन आपका है, मैंने जो मेन वर्ड्स हैं उन्हें कलर कर दिया ताकि आपको साफ दिखाई दे। वो मीन्स क्या होता है? वो मीन्स शोक, विलाप या दुख होता है ना बच्चों। आपने एक ईडियम जरूर पढ़ा होगा, वील एंड वो। व्हील मीन्स क्या होती है? खुशी। वो मीन्स क्या होता है? दुख। तो weal and woe means prosperity and adversity, means happiness and sorrow, means दुख और सुख या सुख और दुख। तो वो मीन्स यहां पे क्या है बच्चों? दुख, यानी किसी प्रकार की कोई मिजरी, कोई सारो, कोई डिस्ट्रेस या डिसोलेशन है तो आप वो में हैं। बहुत सारे लोग अगर वो में हैं मीन्स क्या है? वो दुख में है, मुसीबत में है, ठीक है।
कॉन्सीव अभी हमने पीछे बात की थी, यहां दिया भी गया आपको। Conceive means form or devise a plan or idea. बताया था मैंने, जब भी आप किसी प्लान या किसी विचार के बारे में सोचते हैं, उसकी रचना करते हैं, तो आप कॉन्सीव करते हैं। मीन्स आप उसे फॉर्म कर रहे हैं, आप फॉर्मुलेट कर रहे हैं, आप उसे डिजाइन कर रहे हैं, आप उसे इवॉल्व कर रहे हैं, मीन्स आप उसे मन में विकसित कर रहे हैं, ध्यान में ले आ रहे हैं, ठीक है। बट ध्यान रखिए बच्चों, if a woman, if a woman conceives तो she becomes pregnant. This is the difference. Means conceive यहां पे मीन्स किसी चीज के बारे में सोचना, उसे ध्यान में लाना, कोई आइडिया, कोई जो प्लान हो आपके अगर ध्यान में आ रहा है तो आप उसे कॉन्सीव कर रहे हैं, सोच रहे हैं। जैसे आप सोचें कि हाँ ये चीज मुझे करना चाहिए, तो आप उसके बारे में क्या कर रहे हैं, कॉन्सीव कर रहे हैं, ठीक है। चैनल अक्सर आप सुनते हैं, बट यहां VERB के रूप में बच्चों दिया गया आपको। चैनल क्या होता है? किसी चीज को, किसी चीज में कोई चीज लगाना, निर्देशित करना, अर्थात उसमें उसे कन्वे करना। दिस इज, यानी एक तरह से आप क्या कर रहे हैं बच्चों, कन्वे कर रहे हैं, वहां तक वो चीज पहुंचा रहे हैं, ट्रांसमिट कर रहे हैं, वहां तक ले जा रहे हैं, ट्रांसपोर्ट कर रहे हैं, वहां तक ले जा रहे हैं। ये चैनलाइज करना होता है, मीन्स चैनल करना होता है। तो किसी चीज में लगाना या निर्देशित करना, जैसे जो हेल्थ केयर सिस्टम है उसे चैनल किया जा रहा है लोगों को क्या करने के लिए, प्रोटेक्ट करने के लिए, यानी उसे लगाया जा रहा है, उन तक पहुंचाया जा रहा है। नेक्स्ट वर्ड क्या है, बट्रेस। ये स्पेलिंग तैयार कर लीजिएगा, स्पेलिंग एरर में भी आपके काम आएगा। B U double T R E double S, buttress means support करना, सहारा देना। जैसे कभी-कभी क्या होता है, कोई दीवार आप बना रहे हैं, ठीक है, दीवार बना रहे हैं और आपको डर लग रहा है कि वो दीवार गिर सकती है, तो आप बगल से क्या देते हैं, एक सहारा देते हैं, एक सपोर्ट देते हैं। तो आप क्या करते हैं, आप एक बट्रेस कर देते हैं, मीन्स उसे सहारा देते हैं, आप उसे स्ट्रेंथन कर रहे हैं, मीन्स और ताकत दे रहे हैं, रीइंफोर्स कर रहे हैं, फिर से मजबूत कर रहे हैं, फोर्टिफाई कर रहे हैं, किलेबंदी कर रहे हैं, अर्थात उसे सहारा दे रहे हैं आप। जिंदगी में बहुत बार ऐसा होगा जहां लोगों की फीलिंग्स को आपको बट्रेस करना होगा, उन्हें सहारा देना होगा। एपिडेमिक बताने की जरूरत नहीं, याद हो गया होगा। महामारी मीन्स एक प्रकार की आउटब्रेक है, अर्थात शुरू फैल जा रहा है, ये पैंडेमिक है या एपिडेमिक है आपका है, या एंडेमिक है या पेस्टिलेंस है आपका, ठीक है, याद कर लेंगे। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, नॉर्मेलिसी। आप ये वर्ड अगर ध्यान से देखेंगे बच्चों तो तुरंत एक वर्ड आपके अंदर आना चाहिए, ये नॉर्मल, इसी में सी वाई लगा करके NOUN बनाया गया। नॉर्मेलिसी मीन्स सामान्य स्थिति। जब कहीं पर नॉर्मेलिसी है मीन्स वहां सामान्य अवस्था है। जैसे अभी आप पैंडेमिक के समय में देख रहे होंगे हर तरफ क्या है, अफरा तफरी है, मीन्स हर तरफ केओटिक पोजीशन कंडीशन है। लेकिन अगर कहीं किसी जिले में, किसी प्रदेश में नॉर्मेलिसी है, मीन्स क्या है वहां पे सामान्य अवस्था है, वहां पे इसका बहुत अधिक इंपैक्ट प्रभाव नहीं है। तो नॉर्मेलिसी सामान्य अवस्था मीन्स कौन सी अवस्था बच्चों, जो रूटीन पे हो, रोजमर्रा की चीजें हो रही हो, आर्डर हो, व्यवस्थित हो चीजें, सैनिटी हो, साफ सफाई हो, स्वच्छता हो। इक्विपॉइज बढ़िया वर्ड है, एग्जाम में काम आएगा आपके स्पेलिंग में भी और वर्ड के रूप में भी। इक्विपॉइज क्या होता है बच्चों, एक एक्विलिब्रियम होता है, मीन्स एक संतुलन की अवस्था होती है, एक बैलेंस होता है, एक पैरिटी होती है, ठीक है। तो इक्विपॉइज मीन्स तो संतुलन, मीन्स एक एक्विलिब्रियम, ये वर्ड स्पेलिंग एरर में भी काम आएगा। बैलेंस आप जानते हैं, सिमेट्री है मीन्स संतुलित है, सुगठित है, इक्विपॉइज है। पैरिटी है, पेयर से बना है वर्ड, मीन्स संतुलित है। इक्विटी है मीन्स समानता है, संतुलित है। अ, बहुत बार जैसे आप देखेंगे कोई व्यवस्था कहीं डगमगा रही है तो उस व्यवस्था को इक्विपॉइज की आवश्यकता होती है, मीन्स संतुलन की, संतुलन की आवश्यकता होती है, एक प्रकार के बैलेंस की, एक सिमेट्री की आवश्यकता होती है। हैम्पर आपने पहले भी पढ़ा है, हैम्पर आप जानते हैं, हैम्पर मीन्स होता है अवरोध उत्पन्न करना, बाधा डालना। जैसे कहीं क्रिकेट मैच हो रहा है और अचानक क्या होने लगे, बारिश होने लगे, तो बारिश ने उस क्रिकेट मैच को क्या कर दिया, हैम्पर कर दिया, अर्थात उसमें बाधा उत्पन्न कर दिया। तो हैम्पर बाधा डालना मीन्स क्या करना बच्चों, हिंडर करना, बाधा डालना, ऑब्स्ट्रक्ट करना, बाधा डालना, अवरोध उत्पन्न करना, इंपीड करना, बाधा डालना, रिटार्ड करना, अवरोध उत्पन्न करना। जब कोई मानसिक रूप से परेशान हो जाता है तो मेंटली रिटार्ड हो जाता है, ठीक है। तो हैम्पर किसी चीज में बाधा डालना। रोबस्ट, बहुत बार लोगों को देखेंगे किसी का शरीर जो होता है वो बहुत शक्तिशाली दिखता है, मैं स्वस्थ दिखता है। तो शरीर क्या है बच्चों, वो व्यक्ति क्या है, रोबस्ट है। रोबस्ट क्या होता है, जो ठोस हो, मजबूत हो। बहुत बार कुछ फैसले ऐसे होते हैं, कोई व्यवस्था ऐसी होती है जो रोबस्ट होती है, मीन्स तो ड्यूरेबल होती है, अर्थात अस्थाई होती है, रेजिलियंट होती है, अस्थाई होती है, टफ होती है, कठोर होती है, मीन्स मजबूत होती है। तो कोई अगर रोबस्ट है तो क्या है, ठोस है। कोई फैसला अगर रोबस्ट है तो क्या है, वो ठोस फैसला है।
कैटर से ही जानते होंगे बच्चों, आईएनजी जोड़ देंगे, कैटरिंग हो जाएगा। जब आप शादी विवाह का मौसम देखते हैं, अभी तो बहुत मुश्किल हो गया है इस लॉकडाउन में, लेकिन जब आप शादी विवाह में देखते हैं तो लोग कहते हैं इनकी कैटरिंग की गई है, यानी आवश्यकताओं की पूर्ति इनके द्वारा की जा रही है। तो कैटर मीन्स क्या होता है? आवश्यकताओं की पूर्ति करना, है ना, यहाँ पे आवश्यकताएँ पूरी करना। तो कैटर, कैटर मीन्स आवश्यकताएँ पूरी करना, सर्व करना, ओवलाइज करना, एकोमोडेट करना, यानी जो जरूरतें हैं, जो आवश्यकताएँ हैं, अगर आप उन्हें पूरा कर रहे हैं तो आप क्या कर रहे हैं? कैटर कर रहे हैं। तो कैटर क्या हो गया? आवश्यकताएँ पूरी करना। ये वर्ड से स्टॉप गैप। स्टॉप गैप बच्चों ऐसे आप समझ लें, जैसे आप ये समझें लॉकडाउन क्यों ले आया गया था। लॉकडाउन को एक स्टॉप गैप के रूप में ले आया गया था, यानी एक सब्स्टिट्यूट के रूप में ले आया गया था कि जब तक ये पैंडेमिक यानी महामारी अर्थात कोरोना वायरस का प्रकोप है, इसका रेज है यहां पे, तब तक हम एक लॉकडाउन के द्वारा इसे कंट्रोल करने की कोशिश करते हैं। लॉकडाउन क्या था? एक क्या है? एक स्टॉप गैप है, यानी कहीं न कहीं अस्थानापन है, वो एक बदली है, अर्थात कहीं न कहीं जो वास्तविक अवस्था होनी चाहिए उसके स्थान पर इसे ले आया गया है ताकि परिस्थितियों से निपटा जा सके। तो स्टॉप गैप क्या है? इंप्रोवाइजेशन है, बदलाव है, एक टेम्पररी है यानी अस्थायी रूप में है, प्रोविजनल है यानी एक शर्त के साथ, यानी कुछ शर्तों के साथ लाया गया है, बाद में हटा लिया जाएगा। सब्स्टिट्यूट है यानी उसके स्थान पर लाया गया है। तो स्टॉप गैप क्या हो गया? जो चीज किसी के स्थान पर टेम्पोररली उसे लाया गया हो डील करने के लिए परिस्थिति से, वह स्टॉप गैप होता है। सिम्ब्लांस, सिम्ब्लांस क्या होता है? जो किसी के जैसा दिखता हो, उसके अनुरूप है, वो सिम्ब्लांस। अक्सर आपको किसी चीज का आभास होता है कि हाँ ऐसा वो है, यही सिम्ब्लांस है। मीन्स जैसे किसी का चेहरा आप देख रहे हैं, उसका चेहरा इसके अनुरूप दिखाई दे रहा है, तो उसका चेहरा क्या एक प्रकार का सिम्ब्लांस है। अर्थात सिम्ब्लांस मीन्स अनुरूपता, यानी एक प्रकार का अपीयरेंस, एक प्रकार का शकल सूरत, एक प्रकार का अप्रॉक्सीमेशन, उसी के जैसा, लगभग वैसा ही, यह एक प्रकार का गाइज यानी एक प्रकार का रूप, अनुरूपता। तो सिम्ब्लांस मीन्स अनुरूपता। और लास्ट कुछ वर्ड्स देख लें, कल्ड। कल्ड क्या होता है? कहीं से कोई चीज आप कलेक्ट कर रहे हैं, जैसे मान लीजिए कहीं पर बहुत सारी इंफॉर्मेशन है, उन इंफॉर्मेशन में से आप कुछ इंफॉर्मेशन कलेक्ट कर ले रहे हैं, तो आपने क्या कर लिया, उसे कल कर लिया, मीन्स कलेक्ट कर लिया। दिस इज कल, मीन्स आपने उसे गुलीन कर लिया, चुन लिया उसे, आपने गेट कर लिया, प्राप्त कर लिया उसे, आपने ऑब्टेन कर लिया, प्राप्त कर लिया उसे। तो कल चुन लिया, चुन लेना, इसी के थर्ड फॉर्म के रूप में यूज किया गया है, मीन्स चुनी गई या चुना हुआ।
टाइड ओवर, टाइड ओवर क्या होता है? टाइड समझते हैं बच्चों, ज्वार भाटा, ओवर निकल जाना, यानी जब आप अपने आप को सेफ रखने के लिए, अपने आप के, अपने आप को सरवाइव करने के लिए किसी चीज का सहारा लेते हैं ताकि आप बचे रहें, आप जीवित रहें, तो आप टाइड ओवर करते हैं। मीन्स आप क्या करते हैं, अपने आप को बचाए रखते हैं। तो टाइड ओवर, बचे रहने के लिए अस्थायी सहारा देना या सहारा लेना, ये टाइड ओवर हो जाएगा आपका, ठीक है। टर्टियरी मीन्स तीसरा लेवल, तीसरा स्तर। जैसे बहुत बार ऐसा होता है, जैसे ये जो पैंडेमिक है आपका कोरोना का, ये अपने तीसरे लेवल पर है, तो ये क्या है बच्चों, ये टर्टियरी है। मीन्स क्या है, ये तीसरी कंडीशन, टर्टियरी कंडीशन में है, अर्थात तीसरे स्तर पे आ चुका है। ओके बच्चों, ये सारे आपके वर्ड्स हैं। ये वर्ड्स जो सारे यहां आपको मैं तैयार कराता हूं बच्चों बोल बोल करके, ये वर्ड्स आप अच्छी तरीके से अगर तैयार करना हो तो इसका pdf जो आपको दिया जाता है, मैं कल भी बोला था, बहुत बढ़िया लेवल पे pdf हम लोग दे रहे हैं, आप उस pdf का जरूर इस्तेमाल करें, बढ़िया से उसके द्वारा स्टडी करें, आप सारे वर्ड्स तैयार कर सकते हैं। मैं एक और जल्दी ही प्लानिंग कर रहा हूं आपके लिए ताकि आपके वर्ड्स वगैरह मैं अच्छे से तैयार करा सकूं। मैं जल्दी ही आपको बताऊंगा, शायद मंडे को, जिस दिन पेपर नहीं आता है संडे को चूंकि, तो मंडे को आपकी क्लास नहीं रहती, तो मंडे को मैं एक ऐसी व्यवस्था करूंगा कि आपने हफ्ते भर में, एक सप्ताह में जितने भी वर्ड्स पढ़े हैं <clears throat> वो सारे वर्ड्स मंडे को मैं केवल वर्ड्स के रूप में दूंगा और मैं आपको बताऊंगा हाँ कि ये ये वर्ड्स देख लें, आप क्या कर लें, आप तैयार कर लें जो हमने हफ्ते भर में पढ़ाएं। इससे क्या होगा, एक वीकली कैप्सूल आपको मिल जाएगा कि हाँ ये ये वर्ड्स हमने पढ़े हैं जो 60-70 के आसपास रहेंगे, ताकि वो सारे वर्ड्स आपको रिवाइज हो जाएं। फिलहाल pdf के द्वारा आप इन वर्ड्स को जरूर देखिएगा, अच्छे से प्रिपेयर कर लें। जो बच्चे pdf प्राप्त करने में दिक्कत में आ रहे हो, यहाँ के थ्रू नहीं जा पा रहे हो, वहां कनेक्शन की प्रॉब्लम आ रही हो, वो बच्चे संतोष श्रीवास्तव, यानी इस नाम से सुपर सिक्सटी Santosh Sir, फिर से सुपर सिक्सटी Santosh Sir, सिक्स जीरो नहीं बच्चों, S I X T Y, super sixty Santosh sir, S I R Santosh sir के नाम से आप मेरा telegram चैनल ज्वाइन कर लें। उस पर आपको टोटल pdf, सारी pdf क्या हो जाएंगे, आपको अवेलेबल हो जाएंगे। ठीक है, चलते हैं आज के इंटरेस्टिंग हमारा जो EDITORIAL है इसके तरफ। देख रहे होंगे आप, a hole in the hole, क्या मतलब what you can say rhythm या राइम है आपका, a hole in the hole on health sector woes.
अ होल यानी एक छिद्र, यानी एक कमी, इन द होल, होल समझते होंगे सर्वस्व, संपूर्ण, यानी कहीं ना कहीं जो पूरा सिस्टम है, अगर हम हेल्थ केयर सिस्टम की बात करें, हेल्थ सेक्टर दिया ना, अगर हम हेल्थ केयर सिस्टम की बात करें, जो पूरा होल है, संपूर्ण सिस्टम, उसमें कहीं ना कहीं कुछ होल्स हो गए हैं, यानी कुछ ना कुछ कमियां आ रही हैं। उसी पर यह पूरा EDITORIAL आपका है on health sector woes. Woes means मैंने कहा था दुख, यानी मुसीबत, यानी कहीं ना कहीं पीड़ा, यानी जो ऑन हेल्थ सेक्टर वोज, यानी जो हेल्थ सेक्टर है, आपका स्वास्थ्य विभाग है, उससे संबंधित जो दिक्कतें हैं, परेशानियां हैं, उसी पर ये EDITORIAL आपका है बच्चों, ठीक है। हेल्थ केयर सर्विसेज समझ रहे होंगे, जो स्वास्थ्य से संबंधित सेवाएं हैं, can not be allowed to be overwhelmed by the pandemic. बढ़िया लाइन बच्चों, देखें, हेल्थ केयर सर्विसेज यानी जो स्वास्थ्य से संबंधित सेवाएं हैं, कैन नॉट बी अलाउड, आप उन्हें अनुमति नहीं दे सकते हैं, अर्थात उन्हें जाने नहीं दे सकते, होने नहीं दे सकते हैं। क्या? टू बी ओवरहेल्म्ड, व्याकुल, परेशान, अपसेट, डिस्टर्ब, यानी आप उन्हें अपसेट नहीं होने दे सकते हैं बाय द पैंडेमिक, किसके द्वारा? पैंडेमिक के द्वारा, इस महामारी कोरोना के द्वारा, ठीक है। यानी सरकार से एक तरह से कहा गया कि जो आपकी स्वास्थ्य सेवाएं हैं, आप इन्हें ऐसा ना होने दें कि टू बी ओवरहेल्म्ड, कि ये परेशान हो जाएं, व्यथित हो जाएं बाय द पैंडेमिक, किसके द्वारा? इस महामारी के द्वारा। देख लेते हैं हेल्थ केयर सर्विसेज, सर्विसेज यहां क्या है बच्चों? NOUN है आपका, तो हेल्थ केयर पूरा एक साथ अगर आप लेंगे तो यह एक कंपाउंड NOUN के रूप में क्या करेगा? काम करेगा। यानी हेल्थ केयर सर्विसेज को अलग अलग न करें आप, कि, क्योंकि हेल्थ भी क्या है आपका? NOUN है, आपको पता है। केयर भी क्या है? NOUN है। सर्विसेज भी क्या है? NOUN है। इन तीनों को मिला करके एक कंपाउंड NOUN बनाया गया जिसे हम मर्जिंग करके बनाते हैं, ठीक है। कैन नॉट आप जानते हैं, कैन नॉट आपकी ऑक्सिलरी है, हेल्पिंग VERB, जिसमें कैन आपकी ऑक्सिलरी है और नॉट क्या है आपका एडवर्ब है, जिसे हम एडवर्ब ऑफ निगेशन के नाम से जानते हैं। बी, बी यहां बच्चों क्या है, ये यहां इसलिए लगाया गया क्योंकि स्ट्रक्चर पैसिव वॉइस का है। तो मेन VERB क्या थी आपकी? अलाउ, लेकिन चूंकि पैसिव स्ट्रक्चर यूज किया गया तो कैन मॉडल है ना, इसलिए आपने क्या जोड़ा? बी, यानी यहां ये भी किस में आएगी आपकी? हेल्पिंग VERB के रूप में आएगी, और अलाउड आपकी क्या है? एक्शन VERB के रूप में, मेन VERB के रूप में है। टू यहां क्या है आपका? इन्फिनेटिव हो गया। बी क्या हो गया आपकी? मेन VERB हो गई। ओवरहेल्म्ड क्या हो जाएगा? देखिए ओवरहेल्म में ईडी जुड़ा हुआ है, यानी इसे किस रूप में यूज किया गया है आपको? ये आपको ADJECTIVE के रूप में यूज किया गया है। ओवरहेल्म्ड, व्याकुल, अपसेट, परेशान।
बाई यहाँ क्या है आपका? प्रीपोजिशन है, और द पैंडेमिक, द लगते ही पता चल रहा आपको कि पैंडेमिक क्या है आपका, NOUN हो जाएगा। ठीक है, चलिए बच्चों शुरू करते हैं। और ये EDITORIAL आपका है जो आपको, जिसकी टोन आपको बताई गई है कि लेखक जो हैं वो हेल्थ केयर सिस्टम पर एक सजेशन के मोड में ही बच्चों, यानी आप कह सकते हैं कि वो कई सारे सजेशंस दे रहे हैं कि अगर आप चीजों को समझते नहीं हैं, यानी यदि सरकार हेल्थ केयर सिस्टम पर ध्यान नहीं देती है तो अभी जो 20 लाख करोड़ का पैकेज आपने दिया है उसमें से जो एलोकेशन आपने स्वास्थ्य विभाग के लिए किया है, कहीं न कहीं उस एलोकेशन को, उस निर्धारण को आपको बढ़ाना पड़ेगा। क्यों बढ़ाना पड़ेगा? क्योंकि जब से ये कोरोना आया है, जब से ये कोरोना आया, यानी एक तरह से आपके यहाँ भारत में अगर हम कहें, जब से 25 मार्च, 22 मार्च जो भी रख लीजिए, जब से यहाँ से शुरुआत हुई, आउटब्रेक हुआ बड़े स्तर पे, तब से क्या हुआ, स्वास्थ्य विभाग जो है वो पूरी तरह से इसमें झोंक दिया गया है। इतना झोंक दिया गया है कि टर्टियरी लेवल से, यानी तीसरे लेवल से लेकर के प्राइमरी लेवल तक पूरा विभाग जो है वो पैंडेमिक यानी इस महामारी में कोरोना अफेक्टेड यानी इन्फेक्टेड लोग जो हैं उनकी सेवा में जुटा हुआ है। इसमें हो क्या रहा है आपका, जो पहले से ही आपकी हॉस्पिटल्स वगैरह की या स्वास्थ्य सेवाओं की जो व्यवस्था थी वो इतनी अच्छी नहीं थी, तो आपने इस जो आउटब्रेक हुआ अर्थात जो फैल गया सब तरफ, इसमें आपने एकाएक जब इन्हें झोंका, मीन्स इन्हें हर्ल कर दिया आपने, तो फिर एक तरह से इनकी जो अवस्था है वो आज टूटने कगार पे आ चुकी है। सही है कि ये वेलकम है कि आपने 20 लाख करोड़ के पैकेज में से स्वास्थ्य विभाग को एक अंश दिया है, लेकिन अगर आप चाहते हैं, यानी सरकार से कहा जा रहा है कि अगर आप चाहते हैं कि पैंडेमिक के पहले जो कंडीशन थी वही कंडीशन पैंडेमिक के बाद भी बनी रहे, तो स्वास्थ्य विभाग से संबंधित सेवाओं को आपको अधिक से अधिक केयर करना होगा, अर्थात कहीं न कहीं उन पर क्या देना होगा, आपको ध्यान देना होगा। ये ध्यान में रखना होगा कि चीजें अगर व्यवस्थित करनी है तो स्वास्थ्य विभाग को किसी भी कीमत पे आप इग्नोर नहीं कर सकते हैं, आप उन्हें ओवरहेल्म्ड नहीं कर सकते हैं, अर्थात उन्हें अपसेट नहीं कर सकते हैं, उन्हें छोड़ नहीं सकते हैं आप। जब लॉकडाउन लागू किया गया उस समय लॉकडाउन को एक सब्स्टिट्यूट के रूप में लागू किया गया, यानी एक स्टॉप गैप के रूप में लागू किया गया कि कुछ समय बाद इसे हटा लिया जाएगा और परिस्थितियाँ फिर क्या हो जाएँगी, नॉर्मेलिसी की तरफ चली जाएँगी, मींस सामान्य अवस्था की तरफ चली जाएँगी। लेकिन जैसा कि आप देख रहे होंगे, एक फेज से होते हुए ये कोरोना का जो, कोरोना की वजह से जो लॉकडाउन है, एक फेज से होते हुए चौथे फेज तक, यानी लॉकडाउन 4 तक हम आ चुके हैं। और इसमें हुआ क्या है, कि जो सबसे ओवरहेल्म डिपार्टमेंट रहा, जो सबसे व्याकुल परेशान डिपार्टमेंट रहा, वो स्वास्थ्य विभाग ही रहा है। तो पूरा इस यानी पूरा EDITORIAL आपसे कह रहा है सरकार को कहीं न कहीं इस विभाग को केयर करने की क्या है आवश्यकता है। आप इसे लेफ्ट अलोन नहीं कर सकते हैं, अर्थात अकेला नहीं छोड़ सकते हैं। ठीक है, चलिए बच्चों देखते हैं और शुरू करते हैं। ये कल की अपेक्षा आपको ईजियर मिलेगा, थोड़ा सा आसान मिलेगा। कह रहे हैं मैथमेटिकली यानी गणितीय रूप से, यानी अगर गणित के रूप में हम देखें तो द होल यानी जो संपूर्ण होता है is equal to, equal to याद रखिएगा, इक्वल टू समान होना, यानी the whole is equal to the sum, sum means योग। ठीक है, जैसे आपने सम से पहले द देखा तुरंत समझ जाए सम क्या है, यहां पे NOUN है आपका, है ना। तो गणित के रूप में अगर हम देखें तो द होल जो संपूर्ण होता है वो क्या होता है, is equal to the sum, वह उस योग के समान होता है, उस योग के बराबर होता है ऑफ इट्स पार्ट्स। किसके बराबर होता है, जो जितने उसके पार्ट्स होते हैं, नहीं जितने उसके सारे पार्ट्स हैं उसी के समान होल होता है, संपूर्ण होता है। नीदर मोर, नीदर समझते होंगे बच्चों, न तो ज्यादा नार लेस, न ही कम, यानी न ही उससे ज्यादा होता है किससे, जितने उसके पार्ट्स हैं, नार लेस और न ही उससे कम होता है किससे, जितने उसके पार्ट्स होते हैं। यानी जितने पार्ट्स हैं उनका इक्वल अगर आप पूरा सम निकालेंगे तो वही मिल करके क्या हो जाएगा, द होल, गणितीय रूप से। ठीक है, बट लेकिन द कोविड नाइनटीन, लेकिन जो कोरोना वायरस नाइनटीन है, पैंडेमिक, ये जो महामारी है, has taken, present perfect tense ले लिया है, हैज टेकन द पार्ट्स, उसने उन पार्ट्स को अपनी चपेट में ले लिया है, एंड और ओवरहेल्म्ड द होल, और जो संपूर्ण हिस्सा है, जो संपूर्ण हिस्सा है उसको कोरोना ने क्या कर दिया है, ओवरहेल्म्ड कर दिया है। मींस क्या कर दिया, याद हो गया, उसे उसने परेशान करके रख दिया है, अपसेट करके रख दिया है, डिस्टर्ब करके रख दिया है, ट्रबल्ड करके रख दिया है, है ना। किसने, कोरोना ने। करें द लॉकडाउन, यानी जो लॉकडाउन है, as it was conceived originally. Conceived क्या है बच्चों, याद हो गया, जैसे इसकी कल्पना की गई थी, जैसा इसके बारे में सोचा गया था, यानी जिस तरीके से इसकी प्लानिंग की गई थी, जिस तरीके से इसका आइडिया निकाला गया था, ओरिजिनली मीन्स वास्तविक रूप में। ये देखिए एक्शन VERB हो गया ना, कॉन्सीव्ड एक तरह से यहां पर, इसलिए यहां पे आपको एडवर्ब लिया गया।
तो करें द लॉकडाउन, ये जो लॉकडाउन है एज इट वाज, जैसा कि इट वाज कॉन्सीव्ड, इसके बारे में सोचा गया था ओरिजिनली, वास्तविक रूप में, यानी कोरोना के बारे में जैसा वास्तव में सोचा गया था, वाज वो लॉकडाउन, लॉकडाउन सॉरी, वो लॉकडाउन मींट टू बी, उसका मतलब क्या था, लॉकडाउन का मतलब क्या था, एट बेस्ट, यानी अगर सबसे अच्छी तरीके से हम सोचें तो कोरोना, अरे लॉकडाउन का मतलब क्या था बच्चों, अ स्टॉप गैप अरेंजमेंट, यानी स्टॉप गैप के स्थान पे सब्स्टिट्यूट रख लें आप, यानी एक सब्स्टिट्यूट अरेंजमेंट था, यानी एक स्थानापन्न व्यवस्था थी। कौन सी स्थानापन्न व्यवस्था थी, क्या व्यवस्था थी बच्चों, यह लॉकडाउन, ठीक है। नहीं, लॉकडाउन जो था, अगर हम इसके बारे में सबसे अच्छी तरीके से सोचें तो यह एक स्टॉप गैप अरेंजमेंट था, यानी एक सब्स्टिट्यूट अरेंजमेंट था, एक स्थानापन्न व्यवस्था थी, दैट वुड हेल्प नेशंस, जो राष्ट्रों की, देशों की क्या करता, मदद करता, किस चीज में, टाइड ओवर, निपटने में, द क्राइसिस, किस चीज से निपटने में, इस क्राइसिस से, इस संकट में, यानी इस संकट को टाइड ओवर करने में यह राष्ट्रों की मदद करता, यानी राष्ट्रों को टाइड ओवर करता, उन्हें सहारा देता, उनकी मदद करता, ताकि उस संकट से क्या कर सकें, वो निपट सकें। इसलिए लॉकडाउन को एक स्टॉप गैप अरेंजमेंट के रूप में सोचा गया था, यानी एक सब्स्टिट्यूट व्यवस्था के रूप में सोचा गया था। काज्ड बाय कौन सा क्राइसिस बच्चों, caused by the SARS COVID two. एक मिनट बच्चों, आप शायद सार्स पे फंसेंगे, मैं देख रहा हूं, देख लें। ये सार्स समझ रहे हैं बच्चों क्या है, एस ए आर एस, ये सार्स ये है बच्चों, एक मिनट बस, ये सार्स ये है, देखें एस का मतलब यहां क्या है, सीवियर, सीवियर समझते होंगे, बहुत कठोर, बहुत तीव्र। ए का मतलब क्या है यहां पे, अक्यूट, ठीक है। और, अ, आर है आपका, आर का मतलब क्या है यहां, ये वर्ड पढ़ाया था मैंने आपको कल ही, रेस्पिरेटरी। और एस का मतलब क्या है यहां, सिंड्रोम, ठीक है। और कोविड समझते होंगे, सी ओ से कोरोना और वी से वायरस, ठीक है। देखें तो यहां से लाइन फिर से देख लें आप, ये करें द लॉकडाउन, यानी जो लॉकडाउन था या है, as it was conceived originally, जैसा कि इसके बारे में वास्तविक रूप में सोचा गया था, कल्पना की गई थी, वाज मींट टू बी एट बेस्ट, यानी इसका अभिप्राय, इसका मतलब क्या था ले आने का, कि यह एक स्टॉप गैप अरेंजमेंट होगा, यानी एक स्थानापन्न व्यवस्था होगी that would help nations tide over, जो देशों को संकट से उबरने में क्या करेगा, टाइड ओवर करेगा, मदद करेगा। कौन से संकट से बच्चों? ये संकट, द क्राइसिस। यानी लॉकडाउन किस लिए ले आया गया? एक स्टॉप गैप अरेंजमेंट के रूप में जो उन नेशंस के राष्ट्रों की हेल्प करेगा टाइड ओवर द क्राइसिस, ताकि इस संकट से वो क्या हो सके, सरवाइव कर सकें, बच सकें वो, यही ना, इसलिए लाया गया था ना। Caused by the SARS COVID two, जो क्राइसिस किसकी वजह से आया था? इस severe acute respiratory syndrome corona virus 2 की वजह से आया, आया था, ठीक है। इस क्राइसिस से निपटने में मदद करने के लिए एक स्टॉप गैप अरेंजमेंट है। क्या है बच्चों ये अरेंजमेंट, क्या है? द लॉकडाउन। ये लॉकडाउन यानी लॉकडाउन किस लिए लाया गया? ताकि एक सब्स्टिट्यूट व्यवस्था आपके पास हो जाए, ताकि देश जो इससे पीड़ित हैं वो इस क्राइसिस से, कोरोना के क्राइसिस से क्या हो सके, अपने आप को टाइड ओवर कर सकें, बचाए रख सकें वो। बट लेकिन as the days rolled on, rolled on means passed, गुजर जाना, यानी जैसे जैसे दिन क्या होते गए, रोल्ड ऑन, गुजरते गए, एंड और the lockdown moved on from phase to phase, समझ रहे होंगे। और ये लॉकडाउन जो है एक चरण से होता हुआ दूसरे चरण तक मूव्ड ऑन, बढ़ता गया। यानी हुआ क्या, as the days rolled on, जैसे जैसे दिन बीतते गए, and the lockdown moved on from phase to phase, और ये लॉकडाउन एक चरण से होता हुआ आज चौथे चरण तक आ चुका है, तब से it has caused a paralysis in general health care, यानी इट हैज कॉज्ड पैरालिसिस, इसने लगभग कमर तोड़ दी है, यानी एक तरह से इसने लकवा मार दिया है किसको, इन जनरल, सामान्य रूप में हमारी हेल्थ केयर को, यानी स्वास्थ्य से संबंधित चिंताओं को, यानी हमारी जो स्वास्थ्य संबंधी सेवाएँ हैं, हेल्थ केयर है, इसको पैरालिसिस हो गया है, अर्थात इसको लकवा हो गया है, इसकी कमर टूट चुकी है। क्यों? क्योंकि ये कोरोना जो है दिन ब दिन जैसे जैसे गुजरता जा रहा है, लॉकडाउन बढ़ता जा रहा है, और इस लॉकडाउन के फेज टू फेज बढ़ते रहने के साथ साथ हमारा जो हेल्थ केयर सिस्टम है वो पैरालिसिस का क्या हो गया है, शिकार हो गया है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं बच्चों। As sparse health care resources, resources याद होगा, संसाधन, स्पार्स समझते हैं बच्चों, डिस्पर्स्ड, स्कैटर्ड, छिन्न भिन्न, बिखरा हुआ, स्पार्स ही होता है ना। स्पार्स मतलब Disperse, D I S P E R S E D, छिन्न भिन्न, बिखरा हुआ। तो as a sparse health care resources, चूंकि जो हमारी छिन्न भिन्न स्वास्थ्य से संबंधित संसाधन है in most parts of the country, कहा? हमारे देश के इन मोस्ट पार्ट्स, अधिकतर हिस्सों में, यानी हमारे देश के अधिकतर हिस्सों में हमारे जो हेल्थ केयर रिसोर्सेज हैं, स्वास्थ्य से संबंधित संसाधन हैं, जो ऑलरेडी स्पार्स हैं, छिन्न भिन्न, बिखर चुके हैं, वो रिसोर्सेज हैव बीन चैनल्ड, ये रिसोर्सेज के लिए हैव बीन लगाया गया, हैव बीन चैनल्ड, इन संसाधनों को झोंक दिया गया, लगा दिया गया है, कहां? टुवर्ड्स द कोविड नाइनटीन एफर्ट। किसमें लगा दिया गया इन संसाधनों को? कोविड नाइनटीन एफर्ट, यानी कोविड नाइनटीन के प्रयासों में, यानी कोविड नाइनटीन से निपटने के प्रयासों में ये सारे जो स्पार्स हेल्थ केयर रिसोर्सेज हैं हैव बीन चैनल्ड, इन्हें क्या कर दिया गया है? लगा दिया गया है। और जब, जब ये लगाया गया है तो the numbers have risen, numbers have rise, यानी कोरोना पेशेंट की संख्या क्या हो चुकी है? हैव राइजन, बढ़ चुकी है, बट लेकिन नॉर्मल हेल्थ केयर सर्विसेज, यानी हमारी जो स्वास्थ्य से संबंधित सेवाएं हैं हैव बीन इन सस्पेंडेड एनिमेशन, वो बिल्कुल टूटने के कगार पे हैं, बस सरवाइव करें, सस्पेंडेड एनिमेशन की तरफ है, यानी एक तरह से निलंबित हो चुके हैं। वो भी कब? For just under two months now, यानी दो महीने में, यानी दो महीने में ही हमारी जो हेल्थ केयर सर्विसेज हैं suspended animation means have been in suspended animation, अर्थात उनकी हालत अच्छी नहीं है। स्टाफ, यानी जो स्टाफ है, यानी इनका जो स्वास्थ्य संबंधित सेवाओं का जो स्टाफ है, running several national health programmes, यहां VERB के रूप में रनिंग नहीं बच्चों, प्रेजेंट पार्टिसिपल है, अर्थात वो स्टाफ जो विच इज, ये हो जाएगा ना, विच आर भी ले सकते हैं, which are running several national health programme, जो बहुत सारे अनेकों राष्ट्रीय स्वास्थ्य प्रोग्राम्स चला रहा है, कार्यक्रम चला रहा है, एंड और स्टेट हेल्थ मिशंस, और क्या चल रहे हैं, राज्य स्वास्थ्य मिशंस चल रहे हैं। बिसाइड्स, किसके अलावा, हेल्थ केयर वर्कर्स, इसके अलावा कि जो हमारे यहाँ हेल्थ केयर वर्कर्स हैं फ्रॉम टर्टियरी हॉस्पिटल्स, यानी तीसरे लेवल के हॉस्पिटल्स से down to the primary health centre, PHC समझते होंगे बच्चों, प्राइमरी हेल्थ सेंटर्स कहां तक, प्राइमरी हेल्थ सेंटर्स तक, यानी टर्टियरी हॉस्पिटल्स से प्राइमरी हेल्थ सेंटर्स के जो हमारे हेल्थ केयर वर्कर्स हैं, ये सारे लोग Have been diverted to buttress, इन्हें हैव बीन डाइवर्टेड, इन्हें अलग अलग दिशाओं में लगा दिया गया है टू बट्रेस, ताकि क्या दे सकें, सहारा दे सकें पब्लिक हेल्थ एफर्ट्स, किनको, सार्वजनिक स्वास्थ्य प्रयासों को इन द कोविड नाइनटीन बैटल। किसमें ये सहारा दे सकें, बट्रेस दे सकें कोविड नाइनटीन के इस बैटल में, युद्ध में। फिर से देख लें यहां से बच्चों, आप देख लें यहां से, करें स्टाफ, यानी वो स्टाफ, कौन सा staff, running several national health programmes, जो कई सारे क्या चला रहा है, नेशनल हेल्थ प्रोग्राम्स चला रहा है, and state health missions, state health missions चला रहा है। बिसाइड्स, और इसके अलावा क्या है कि जो हेल्थ केयर वर्कर्स हैं, यानी जो हेल्थ केयर वर्कर्स हैं फ्रॉम टेरिटरी हॉस्पिटल्स, जो कहां से हैं, हमारे तीसरे लेवल के हॉस्पिटल्स, तीसरे लेवल के हॉस्पिटल्स से हैं, डाउन टू द पीएचसी, और कहां तक से हैं वो, हमारे प्राइमरी हेल्थ सेंटर्स हैं, वो स्टाफ, यानी वो स्टाफ, वो health care workers have been diverted, अलग-अलग दिशाओं में उन्हें लगा दिया गया है टू बट्रेस, ताकि वो क्या दे सकें, सहारा दे सकें, साथ दे सकें, किसमें, पब्लिक हेल्थ एफर्ट्स, लोगों के स्वास्थ्य को बनाए रखने के प्रयासों में इन द कोविड नाइनटीन बैटल, वो प्रयास जो किसके लिए किया जा रहा है, इस कोविड नाइनटीन से बैटल, लड़ाई के लिए किया जा रहा है। ठीक है, चलिए इसे जरूर दोबारा तिबारा पढ़िएगा बच्चों आप। एंड और द एपिडेमिक, यानी ये जो पेस्टिलेंस है, ये जो पैंडेमिक है, ये जो एंडेमिक है, आप इसे पैंडेमिक ही कहें, एंडेमिक या ये नहीं चलेगा। एंड द एपिडेमिक, और ये जो महामारी है, स्टिल रेजेस ऑन। ये रेज मीन्स क्या होता है बच्चों, मैं आपको समझा दूं यहां पे, देखें रेज, एक रेज मीन्स क्या होता है, फैशन मीन्स क्या होता है, प्रचलन। लेकिन यहां वो सेंस नहीं बच्चों, यहां रेज का मतलब क्या है पता है आपको, सीवियरिटी या इंटेंसिटी, यानी उसकी तीव्रता, उसकी तेजी, उसकी कठोरता। तो करें एंड द एपिडेमिक, यानी जो महामारी है, स्टिल रेजेस ऑन, यानी अभी भी इसकी तीव्रता, इसकी तीव्रता अभी भी सीवियरिटी, इसकी जो इंटेंसिटी है, रेजेस ऑन, वो अभी भी क्या है, बनी हुई है। क्या बनी हुई है, इस महामारी की तीव्रता, यानी ये महामारी अभी भी उत्पात मचाए हुए है, ये महामारी अभी भी अपना प्रकोप, अपना वायलेंस, अपना जो कहर है वो ढाए जा रही है। कैसे?
विद थाउजेंड्स ऑफ पीपल, कैसे ढाई जा रही है बच्चों कि हजारों लोग टेस्टिंग पॉजिटिव एवरी डे, प्रतिदिन हजारों लोग क्या हो रहे हैं, टेस्टिंग पॉजिटिव, यानी उनकी रिपोर्ट्स पॉजिटिव आ रही हैं, कोरोना से वो इन्फेक्टेड पाए जा रहे हैं। एंड और द नंबर ऑफ केसेस, और जो केसेस की नंबर है, उनकी संख्या है, कोर्सिंग पास्ट, वो आगे निकल चुकी, कोर्स पास्ट आगे निकल जाना, वो आगे निकल चुकी है कौन सी संख्या से, द वन लाख मार्क, यानी एक लाख के निशान से, मार्क से संख्या, जो केसेस की संख्या है कोर्सिंग पास्ट क्या हो चुकी है, आगे निकल चुकी है। किसकी वजह से? क्योंकि ये जो एपिडेमिक है स्टिल रेजेस ऑन, ये अभी भी अपना उत्पात मचाए हुए है, जबकि हेल्थ केयर वर्कर्स को डाई हैव बीन डाइवर्टेड, उन्हें हर जगह लगा दिया गया है इस कोविड नाइनटीन के बैटल से क्या करने के लिए, लड़ने के लिए। उसके बावजूद बच्चों थाउजेंड्स ऑफ पीपल है ना, कभी भी थाउजेंड्स ऑफ लीजिएगा तो आप प्लूरल लीजिएगा, और जब ऑफ लीजिएगा तो थाउजेंड्स में, डजन्स में हमेशा एस लगाए रखिएगा, ठीक है। चलिए करें lockdowns have been partially lifted. आसान लाइनें हैं बच्चों, समझ सकते हैं आप। जो लॉकडाउन्स हैं have been partially lifted, partially आंशिक रूप से, यानी थोड़ा बहुत, यानी लॉकडाउन जो हैं हैव बीन पार्शियली लिफ्टेड, यानी थोड़ा बहुत क्या कर लिया गया है, उठा लिया गया, हटा लिया गया है इन सम एरियाज, बिल्कुल आसान है, कुछ क्षेत्रों में लॉकडाउन को कुछ रूप में हटा लिया गया है। एंड इन अदर्स, और कुछ में क्या किया गया है, a mere semblance of normalcy, यानी सामान्य अवस्था का जो आभास है हैज रिटर्न, वो वापस आ गया। यानी कुछ क्षेत्रों में क्या किया गया है, जो लॉकडाउन्स हैं उन्हें कुछ पार्शली यानी थोड़े बहुत अंश में हटाया गया है, लिफ्ट किया गया है, और कुछ क्षेत्रों में क्या है, a mere semblance of normalcy has return, यानी कहीं न कहीं सामान्य अवस्था का जो आभास है, सिम्बलांस है, हैज रिटर्न, वो लौट आया, यानी ऐसा लग रहा है कि अब हम सामान्य अवस्था में जी रहे हैं। एज चूंकि conditional movement has been allowed, movement means गतिविधियां, यानी, अ, departure from one place to another, यानी एज कंडीशनल मूवमेंट, यानी शर्तों के साथ आने जाने की छूट जो है हैज बीन अलाउड, वो दे दी गई, यानी कुछ शर्तों के साथ ये कह दिया गया है कि आप मूवमेंट कर सकते हैं। तो हुआ क्या इससे, पीपल ट्रेवलिंग अक्रॉस स्टेट्स, अब लोग कर क्या रहे हैं, अक्रॉस स्टेट्स, पूरे राज्य भर में एक तरफ से दूसरी तरफ आ जा रहे हैं। और ये पीपल कर क्या रहे हैं, ये पीपल इन्हीं के लिए बच्चों, ये पीपल ये ब्रिंग से जुड़ जाएगा। तो ऐसे लोग ब्रिंग पॉजिटिव केसेस, ये लोग क्या ले आ रहे हैं बच्चों, पॉजिटिव केसेस ले आ रहे हैं। टू स्टेट्स, उन राज्यों में, आर डिस्ट्रिक्ट्स, या उन जिलों में, that have remained case free, वो राज्य या वो जिले बच्चों हैव रिमेन्ड केस फ्री, क्या रहे हैं, केस फ्री रहे हैं, यानी जहाँ कोरोना के पेशेंट्स नहीं पाए गए हैं, for a while, a while means कुछ समय तक, यानी कुछ समय तक, नाउ अब, यानी अब क्या हो रहा है, वो राज्य या वो डिस्ट्रिक्ट्स जो केस फ्री थे अब वहाँ पर पॉजिटिव केसेस आ रहे हैं। समझ रहे हैं कैसे आ रहे हैं, क्योंकि लोगों को मूवमेंट करने के लिए अलाउ कर दिया गया है, और जब अलाउ किया गया तो पीपल ट्रेवलिंग अक्रॉस स्टेट्स, लोग राज्यों में इधर उधर टहल रहे हैं एंड ब्रिंग पॉजिटिव केसेस, उन राज्यों में और उनके जिलों में क्या ले आ रहे हैं, वो पॉजिटिव केसेस ले आ रहे हैं। But the time has now come, ये तो बिल्कुल आसान है बच्चों ना, लेकिन अब समय आ गया है फॉर द कंट्री, किसके लिए, इस देश के लिए। अब एक साथ जोड़ लें, यानी देश के लिए समय आ चुका है क्या, टू अटेम्प्ट, क्या करने का, प्रयास करने का। जब भी टू प्लस VERB हो ना नी नहीं आएगा, तो प्रयास करने का देश के लिए समय आ गया है कि an equipoise of sorts, equipoise means equilibrium, means what you can say balance, संतुलन। तो देश के लिए समय आ चुका है बच्चों टू अटेम्प्ट equipoise of sorts, कुछ संतुलन जैसी, यानी संतुलन जैसी अवस्था बनाए, balance the different requirements of health care, यानी जो स्वास्थ्य से संबंधित डिफरेंट रिक्वायरमेंट्स हैं, यानी जो अलग-अलग आवश्यकताएँ हैं, बैलेंस, उन्हें क्या करे, संतुलित करे, along with efforts, along with याद है के साथ साथ, यानी उन प्रयासों के साथ साथ, कौन से प्रयास, to continue to fight Covid nineteen, कि हम कोविड नाइनटीन से कंटिन्यू टू फाइट क्या करते रहें, लड़ते रहें। यानी एक तरफ हम कोविड नाइनटीन से क्या करते रहें, लड़ने जारी रखें, लड़ना जारी रखें, इसका प्रयास करते रहें, लेकिन कहीं न कहीं स्वास्थ्य से संबंधित जो हमारी डिफरेंट रिक्वायरमेंट्स आवश्यकताएँ हैं, उन आवश्यकताओं को भी क्या करते चलें बच्चों, बैलेंस करते करें, करते चलें, संतुलित करते चलें। ठीक है, पढ़िएगा फिर से, समझ जाएँगे आप। वाइल एक तरफ हेल्थ केयर सर्विसेज, जो हमारी स्वास्थ्य से संबंधित सेवाएँ हैं, देमसेल्व्स, वो स्वयं ही, देखिए प्लूरल है ना, इसलिए देमसेल्व्स लगाया गया, यानी ये स्वयं ही have been on the back foot, ये स्वयं ही कहां है बच्चों, बैक फुट पर है, पिछले पाँव पर है, यानी कमजोर अवस्था में है।
फॉर non COVID nineteen conditions. किसके लिए? नॉन कोविड नाइनटीन कंडीशंस, यानी कोविड नाइनटीन कंडीशंस जो है वो न भी हो, उससे पहले भी हमारी जो स्वास्थ्य में सेवाएँ हैं वो बैक फुट पे रही हैं, एक्सेप्ट इन इमरजेंसीज, सिवाय किनके? तब के जब इमरजेंसीज रही हो। यानी इमरजेंसीज को अगर हम हटा दें तो कोविड नाइनटीन की कंडीशन न रही हो तब भी हमारी जो हेल्थ केयर सर्विसेज रही हैं have been on the back foot, वो कहीं ना कहीं पिछले पांव पे रही हैं, यानी उनकी हालत बहुत अच्छी नहीं रही है, सिवाय किसकी अवस्था के? इमरजेंसीज की अवस्था के। तो दूसरी तरफ एक्सेस टू, यानी एक तरफ ऑलरेडी हेल्थ केयर सर्विसेज की स्थिति डामाडोल रही है, ऑन बैक फुट रही है वो, तो दूसरी तरफ क्या हो रहा है? एक्सेस टू, यानी एक्सेस भी, पहुँच भी किसके लिए? For the bulk of the population. Bulk of the population यानी बहुत अधिक संख्या में लोगों के लिए, बल्क मींस बहुत अधिक, यानी बहुत अधिक जनसंख्या के लिए जो एक्सेस है, पहुँच है, वो पहुँच हैज बीन हैम्पर्ड, उस पहुँच में भी कहीं ना कहीं बाधा पड़ गई है। किसके द्वारा? बाय द नॉन अवेलेबिलिटी, क्योंकि उपलब्ध नहीं है। क्या उपलब्ध नहीं है? ऑफ पब्लिक ट्रांसपोर्टेशन। किस चीज की उपलब्धता नहीं बच्चों? सार्वजनिक यातायात की। यानी एक तरफ क्या है कि हमारी स्वास्थ्य सेवाएँ खुद क्या है बच्चों, दिक्कत में है, परेशानी में, ऑन बैक फुट है। दूसरी तरफ क्या है? नॉन अवेलेबिलिटी है ऑफ पब्लिक ट्रांसपोर्टेशन। किसकी? पब्लिक ट्रांसपोर्टेशन की, जिसकी वजह से द बल्क ऑफ पॉपुलेशन, यानी अधिकतर जो जनसंख्या है उसकी एक्सेस नहीं हो पाती। कहां? यानी उनकी पहुँच नहीं हो पाती। कहां तक? स्वास्थ्य केयर यानी हेल्थ केयर सर्विसेज तक। यानी एक तरफ स्वास्थ्य केयर सर्विसेज खुद ही क्या है बच्चों, परेशानी में है, दूसरी तरफ क्या है, ट्रांसपोर्टेशन की अच्छी व्यवस्था नहीं है, जिसकी वजह से लोग भी वहाँ तक, हॉस्पिटल्स वगैरह तक पहुँच नहीं पा रहे, एक्सेस नहीं हो पा रहा है। रिसेंट डेटा यानी जो हाल ही में आंकड़े हैं, कल्ड फ्रॉम, जिन्हें इकट्ठा किया गया from the national health mission, कहां से? राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन से, यानी नेशनल हेल्थ मिशन से इकट्ठा किए गए जो हाल ही में, हाल ही के आंकड़े हैं, पॉइंटेड, उन्होंने ये इशारा किया, उनसे ये पता चला क्या, टू लेस देन नॉर्मल, कि सामान्य अवस्था से भी कम कवरेज, पहुँच है इन की एरियाज, उन क्षेत्रों में, सच एज इम्यूनाइजेशन। कौन से क्षेत्र? इम्यूनाइजेशन के क्षेत्र में, यानी वैक्सीन्स वगैरह के क्षेत्र में, इंस्टीट्यूशनल डिलीवरीज यानी हॉस्पिटल्स में जो डिलीवरीज वगैरह होती हैं उन क्षेत्रों में। फिर से देखें बच्चों, करें रिसेंट डेटा यानी जो हाल ही में आंकड़े हैं, culled from the National Health Mission, जो कहां से इकट्ठे किए गए, नेशनल हेल्थ मिशन से, पॉइंटेड, वो डेटा पॉइंटेड यानी उन डेटा से पता चला to less than normal coverage, यानी हमारी पहुंच जो है नॉर्मल से भी, औसत से भी कम है इन की एरियाज, उन क्षेत्रों, मुख्य क्षेत्रों में। कौन से मुख्य क्षेत्र? सच एज इम्यूनाइजेशन यानी इम्यूनिटी देने के क्षेत्र में, इंस्टीट्यूशनल डिलीवरीज यानी डिलीवरीज के क्षेत्र में। फर्दर, इसके अलावा, इससे आगे क्या है, डिले हो रहा है, देर हो जाती है, आर फेलियर या असफलता का सामना करना पड़ता है in delivering life saving drugs. क्या डिलीवर करने में? लाइफ सेविंग ड्रग्स यानी जो जीवन रक्षक दवाएं हैं उनको डिलीवर करने में भी कहीं कहीं असफलता का सामना करना पड़ता है या देर हो जाती है। किनको डिलीवर करने में? टू पर्सन्स, उन लोगों को डिलीवर करने में विद एचआईवी, जो लोग एचआईवी से पीड़ित हैं बच्चों, ट्यूबरकुलोसिस टीबी से पीड़ित हैं, are inability to offer support यानी या फिर inability to offer support for other chronic conditions have been documented, या इनएबिलिटी या कहीं कहीं हम अक्षमता देखते हैं टू ऑफर सपोर्ट, क्या प्रदान करने में, सहायता प्रदान करने में, फॉर अदर क्रोनिक कंडीशंस, किन चीजों में, अन्य जो पुरानी कंडीशंस हैं, अवस्थाएं, जो पुराने रोग वगैरह होते हैं, इन सब चीजों में सपोर्ट करने में कहीं न कहीं अक्षमता होती है। ये सारी जो चीजें हैं बच्चों हैव बीन डॉक्यूमेंटेड, इन पर पहले भी क्या किया जा चुका है, लिखा जा चुका है, इन पर दस्तावेज बनाए जा चुके हैं। किन पर? कि हमारी जो नॉर्मल कवरेज से भी देन लेस, कम कवरेज होती है किन क्षेत्रों में, इम्यूनाइजेशन के क्षेत्रों में, इंस्टीट्यूशनल डिलीवरीज के क्षेत्रों में। और क्या होता है, जो एचआईवी से पीड़ित, पीड़ित लोग होते हैं, टीबी से पीड़ित लोग होते हैं, यहां तक उनकी जो लाइफ सेविंग ड्रग्स हैं उन लोगों तक क्या नहीं हो पाती हैं, वो पहुंच ही नहीं पाती हैं, डिलीवर ही नहीं हो पाती हैं, या फिर कहीं न कहीं हमारी जो क्षमताएं हैं इनएबिलिटी यानी हमारी अक्षमता में परिवर्तित हो जाती हैं कि हम उन लोगों को भी सपोर्ट नहीं दे, दे पाते हैं जो अदर क्रोनिक कंडीशंस से पीड़ित हैं, अन्य पुरानी बीमारियों से क्या हैं, पीड़ित हैं। ठीक है, और ये लास्ट पैसेज होगा आपका। हाँ बच्चों देखें, करें the usually robust private health system, यहां रोबस्ट मींस अच्छे खासे, अच्छी अवस्था में, यानी सामान्यतया रूप से अगर हम देखें तो रोबस्ट प्राइवेट हेल्थ सिस्टम, यानी हमारा जो प्राइवेट हेल्थ सिस्टम है, यानी जो निजी स्वास्थ्य प्रणाली है, रोबस्ट, वो कहीं ना कहीं अच्छी खासी अवस्था में है। वो विच कैटर्स, वो सिस्टम जो आवश्यकताओं की पूर्ति करता है टू वेरियस सेगमेंट्स, किनके लिए? अलग-अलग विभागों में, अलग-अलग भागों में ऑफ द पॉपुलेशन, किन भागों में? जनसंख्या के, नहीं लोगों के अलग-अलग भागों में, जो अलग-अलग भाग है ना, वेरियस सेगमेंट्स, अलग-अलग भागों में कैटर्स आवश्यकताओं की पूर्ति करता है। कौन? हमारा जो रोबस्ट प्राइवेट हेल्थ सिस्टम है, वो रोबस्ट प्राइवेट हेल्थ सिस्टम कह रहे हैं आल्सो, वह भी टुक अ बैक सीट, वो भी कहीं न कहीं अधमरी अवस्था में आ चुका है, मींस खराब अवस्था में आ चुका है। आर या प्लेड अ सपोर्टिव रोल, या फिर वो लीड रोल में न होकर के सपोर्टिव रोल में आ चुका है, यानी पूरी तरह से वह अपना कार्य ठीक से नहीं कर पा रहा है। कौन? वो robust private health system which caters to various segments of the population, जो लोगों के अलग-अलग विभागों में, अलग-अलग क्षेत्रों में, अलग-अलग भागों में अलग-अलग आवश्यकताओं को क्या करता है, पूरा करता है। वो रोबस्ट प्राइवेट हेल्थ सिस्टम भी टुक अ बैक सीट, वो भी कहीं ना कहीं खराब अवस्था में आ चुका है। Or played a supportive role, या फिर लीड रोल में ना आकर के सपोर्टिव रोल में, यानी पूरी तरह से कार्य नहीं कर पा रहा है। While the finance minister's announcement, यानी एक तरफ अगर हम देखें तो वित्त मंत्री का जो अनाउंसमेंट है, उनकी जो घोषणा है, ऑन इंक्रीज, किस चीज पर? बढ़ाने के लिए, क्या बढ़ाने के लिए? इन हेल्थ एलोकेशंस, यानी स्वास्थ्य से संबंधित जो एलोकेशंस हैं, निर्धारण है, यानी स्वास्थ्य से संबंधित जो निर्धारण है, यानी जो पैसे वगैरह स्वास्थ्य के लिए निर्धारित किए गए हैं, as part of the rupees twenty lakh crore relief package, यानी 20 लाख करोड़ का जो रिलीफ पैकेज, राहत पैकेज है, उसमें जो हेल्थ एलोकेशंस हैं, यानी स्वास्थ्य के लिए जो जितने पैसे निर्धारित किए गए, वो पैसे इज वेलकम, उनका स्वागत करना चाहिए, यानी वो स्वागत योग्य कदम है। लेकिन more than money is required, लेकिन उससे अधिक पैसों की आवश्यकता है टू सेट दिस राइट, इस स्वास्थ्य विभाग को क्या करने के लिए और राइट, सही करने के लिए। यानी सही है कि आपने 20 लाख करोड़ रुपए का जो राहत पैकेज लिया उसमें आपने स्वास्थ्य विभाग को भी राशियां दी, लेकिन more than money, more than money is required, यानी उससे अधिक पैसों की आवश्यकता है टू सेट दिस राइट, इस चीज को अगर और बेहतर और अच्छा करना है तो।
इफ यदि life after COVID nineteen is not to be worse, यदि कोविड नाइनटीन के बाद का जो जीवन है is not to be worse, यदि क्या नहीं होना है, वो बदतर नहीं होना है, खराब नहीं होना है, then life before the pandemic, उस जीवन से जो पैंडेमिक से पहले था, नहीं महामारी से पहले जो जीवन था, यदि वो उसके बाद खराब नहीं रखना है तो द गवर्नमेंट्स, जो सरकारें हैं, नीड टू इंश्योर, उन्हें क्या करने की आवश्यकता है, उन्हें सुनिश्चित करने की आवश्यकता है दैट की the countries multi layered health system, कि हमारे देश का जो मल्टी लेयर्ड हेल्थ सिस्टम है, कई परतों में फैला हुआ जो हेल्थ सिस्टम है, इज नॉट सेक्रीफाइस्ड, वो क्या नहीं होना चाहिए बच्चों, उसको आपको बलिदान नहीं करना चाहिए at the altar of one virus, किसकी बलिवेदी पर, एक वायरस के, यानी एक वायरस की बलिवेदी पर आपको इस मल्टी लेयर्ड हेल्थ सिस्टम को सैक्रिफाइस नहीं करना चाहिए। क्यों? यदि आप चाहते हो कि पैंडेमिक से पहले जो स्थिति थी वही स्थिति हमारी पैंडेमिक के बाद भी क्या रहे, बनी रहे, अर्थात वो वर्ष यानी बदतर न हो। दे, दे मीन्स सरकार, कह रहे हैं दे नीड, आप कहेंगे सर दे क्यों लगेगा, क्योंकि यहां गवर्नमेंट्स लिया गया था बच्चों, मैं दिखा रहा हूं आपको, कहीं था नहीं यहाँ पे, वाइल द फाइनेंस मोर देन मैनेज, ये देखिए गवर्नमेंट्स यहाँ पे, ये आपका है, तो इसलिए यहां दे लिया गया। कह रहे हैं they need to give it, it मतलब स्वास्थ्य विभाग, ठीक है, स्वास्थ्य से संबंधित जो लोग हैं, तो they need to give it their, their mean सरकार के लिए, देयर होल अटेंशन नाउ, यानी सरकारों को क्या करना चाहिए, स्वास्थ्य विभाग के लिए देयर होल अटेंशन, अपना संपूर्ण ध्यान लगाना चाहिए। कब, क्यों? यदि आप ये चाहते हो कि हमारी स्थिति इस पैंडेमिक के बाद वैसी ही रहे जैसी पैंडेमिक से पहले थी, तो सरकारों को स्वास्थ्य विभाग के प्रति बहुत अधिक क्या देना होगा, ध्यान देना होगा। एक चीज आपने केयर किया होगा बच्चों, मैंने बीच में जो वर्ड्स दोबारा मैं रिपीट कर रहा था, रिपीट नहीं किया मैं, इसलिए क्योंकि सारे वर्ड्स यहाँ खुद एक साथ अब मिल गए आपको, ठीक है। अभी आपका असली फायदा है बच्चों, प्रॉफिट है आपका या बेनिफिट है आपका, जिसमें आप देख सकते हैं कि सारे वर्ड्स हम जान पाए कि नहीं जान पाए। और मैंने कहा हुआ है मंडे को मैं ऐसा सेगमेंट रखूंगा आप कि हफ्ते भर में जितने वर्ड्स पढ़े आपने वो सारी चीजें आप क्या कर ले, मैं रिवाइज करा दूं, वो भी ऐसे नहीं कि टेस्ट की तरह बच्चों, इंटरेस्टिंग तौर पे जैसे वर्ड्स दिए जाएंगे और आपको बताना होगा कि हाँ इस वर्ड में क्या होता है। एक आध सिनोनिम आप बता सकते हैं तो और बेहतर है वो। देखें तो वूज आपको याद हो गया बच्चों, वूज मीन्स क्या होता है, दुख, कोई मुसीबत जो होती वो वूज हो जाएंगे। पैंडेमिक बिल्कुल याद हो गया आपको, महामारी, पेस्टिलेंस, एपिडेमिक।
ओवरहेल्म का मतलब क्या है यहां पे? अपसेट है ना, अपसेट मीन्स परेशान, व्याकुल, डिस्टर्ब। कॉन्सीव, जब आप किसी आइडिया या किसी प्लान को फॉर्म करते हैं, इमेजिन करते हैं दिमाग में, माइंड में अपने, तो आप कंसीव करते हैं। स्टॉप गैप याद हो गया आपको, कोई सब्स्टिट्यूट यानी कोई चीज जो बदले में आप यूज कर रहे हैं वो स्टॉप गैप है। टाइड ओवर क्या है? अपने आप को सर्वाइव करने के लिए आप जो सहारा देते हैं वो टाइड ओवर करते हैं आप। रोल ऑन, बीतते जाना, पास ऑन। फेज लेवल, चरण, पहला चरण, दूसरा चरण, पहला फेज, दूसरा फेज। पैरालिसिस, जब इंसान लकवा होता है ना, पैरालाइज हो जाना, लकवाग्रस्त हो जाने की क्रिया। स्पार्श क्या होता है बच्चों? डिस्पर्स्ड, स्कैटर्ड, बिखरा हुआ। रिसोर्सेज क्या होते हैं? जो आपके संसाधन होते हैं, जो आपके पास चीजें होती हैं वो आपके रिसोर्सेज में आते हैं। चैनल करना मीन्स कन्वे करना, पहुंचाना। एनिमेशन जानते होंगे, सजीव से मतलब, जीवन से मतलब होता है। टेरिटरी क्या होता है? थर्ड लेवल, थर्ड रैंक, कोई चीज इंपॉर्टेंस वगैरह में, वैल्यू वगैरह में थर्ड रैंक पे है तो टर्टियरी है वो। बट्रेस सपोर्ट करना, सहारा देना। एपिडेमिक याद हो गया, महामारी। निगोशिएशंस याद है आपको, वार्ताएं। कोर्स पास्ट मीन्स तो गुजर जाना, आगे निकल जाना। पार्शियली आंशिक रूप में, ध्यान रखिए बच्चों, ये, ये पार्शियली से ही आपका ये वर्ड बना है। पार्शियलिटी मीन्स क्या कहते हैं? पार्शियलिटी मीन्स पक्षपात। सिम्बलांश किसी चीज का आभास, कोई चीज किसी चीज के अनुरूप है तो एक सिम्बलांश है। नॉर्मेल्सी एक सिंपल यानी नॉर्मल कंडीशन जो होती है वो नॉर्मेल्सी होती है। A while means for a while, कुछ देर के लिए। एक्विपॉइज मीन्स एक्विलिब्रियम, याद कर लीजिएगा स्पेलिंग बच्चों, ये एक्विलिब्रियम मीन्स ये सिमेट्री, संतुलन, बैलेंस। हैम्पर क्या होता है? हर्डल करना, अवरोध उत्पन्न करना मीन्स बाधा डालना, ऑब्स्ट्रक्ट करना। कल करना मतलब किसी चीज से कलेक्ट करना, गुलीन करना, चुनना, इकट्ठा करना। इम्यूनाइजेशन, प्रोटेक्शन, जब भी किसी को वैक्सीन्स के इंजेक्शंस वगैरह लगाए जाते हैं तो उन्हें इम्यूनाइज किया जाता है। क्रोनिक, वेरी ओल्ड। डॉक्यूमेंट समझते होंगे, लिखने से संबंधित। रोबस्ट, जो अच्छा हो, अच्छी हेल्थ वाला होता है वो रोबस्ट होता है, स्ट्रांग। अगर ये वर्ड आपको याद हो बच्चों।
स्टर्डी, मजबूत, ठोस, ठोस कह सकते हैं आप। कैटर क्या होता है? टू फुलफिल द नीड्स, यानी आवश्यकताओं की पूर्ति करना। सेगमेंट्स क्या होते हैं? सेक्ट्स, हिस्से, भाग। एलोकेशन क्या होता है? ईयर मार्क कर देना, निर्धारित करने का कार्य जो होता है वो एलोकेशन होता है। इंश्योर कर देना, सर्टेन कर देना, सुनिश्चित कर देना। मल्टीलेयर्ड, कई परतों वाला। अल्टर मीन्स बलिवेदी, जहां पर वो कहते हैं ना बलि चढ़ाई जाती, वो स्थान अल्टर होता है। लेकिन ये वर्ड याद रखिएगा बच्चों, E R, alter means change करना, बदलना होता है। होल समझते होंगे, संपूर्ण, अनकाउंटेबल NOUN और सिंगुलर काउंटेबल NOUN के लिए आप यूज करते हैं। सेक्टर क्षेत्र, हिस्सा। मूव ऑन चलते रहना, बढ़ते रहना, जारी रहना। सस्पेंडेड समझते होंगे, निलंबित करने का कार्य होता है। बैटल NOUN के रूप में युद्ध और VERB के रूप में लड़ाई लड़ना। रेज ऑन अर्थात अपनी तीव्रता को बनाए रखना, सीवियरिटी, इंटेंसिटी को बनाए रखना। मेयर केवल, एक्रॉस एक तरफ से दूसरी तरफ। और मूवमेंट गतिविधि, ध्यान रखिएगा मूवमेंट दो होता है, गतिविधि होती है और आंदोलन भी होता है, ये सारे आपके होते हैं, ठीक है। ये समय मैंने थोड़ा सा बच्चों कहीं मैनेज किया आपके लिए, और ये सारे वर्ड्स आप pdf में जाकर के फिर से देख सकते हैं, तैयार कर सकते हैं। और ये मेरी दिली इच्छा होती है बच्चों कि आप Word-power में, ग्रामर पोर्शन में, इन सारी चीज़ों में अच्छे हो जाएं, ताकि जब भी आपके EXAMS आगे होने हो आप तब तक इतना बढ़िया बना लें कि जिन बच्चों की शिकायत रहती है कि सर Word-power हमारी नहीं तैयार होती है, वो बच्चे जरूर EDITORIAL पढ़ें और न फर्क आए तो आप कहिएगा, जरूर फर्क आएगा बच्चों। बस आपको करना क्या है ये समझ लें। जैसे जब मैं पढ़ाता हूं ध्यान से सुने, जो भी समझ में आ रहा हो बच्चों समझें। सब कुछ आप नहीं समझ सकते जो मॉडरेट लेवल बच्चे होंगे, जो अच्छे बच्चे होंगे तो समझ लेंगे, बट जो भी आपको समझ में आ रहा हो ना वो पढ़ें। और जो आपको फोकस करना वो क्या है मेरा, वो वर्ड्स हैं बच्चों, कि मैं क्या बता रहा हूं, वर्ड्स को क्या बता रहा हूं। फिर जब मैं लास्ट में ये समझाता हूं, इनको सुने और फिर जाकर के क्या करें आप pdf में देखें आप। और लास्टली क्या करें, मंडे को 9 बजे मेरा वो बैच अब आप जरूर ज्वाइन करें, जिसमें सारे वर्ड जो इंपॉर्टेंट रहेंगे वो सब मैं लेके आऊंगा, सिर्फ आपको रिवाइज कराने के लिए कि हाँ देखिए ये वर्ड्स आपके तैयार हैं या नहीं है, ठीक है। शाम को 5 बजे दिलशेर सर की क्लास चल रही है, उसे जरूर ज्वाइन करें ताकि आप अपने MATHS के बेसिक्स MATHS में भी आप अच्छा प्रदर्शन कर सकें। Thank you for watching this video and thank you for giving me your valuable time. Thanks, have a nice day.